दादाभाई नौरोजी 4 सितंबर 1825 को जन्मे, वह गणित और प्राकृतिक दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर थे। उनकी शिक्षा बंबई के एल्फिंस्टन कॉलेज में हुई थी। जीवन में बाद में उन्होंने राजनीति की ओर रुख किया और इस क्षेत्र में काफी घुल मिल गए। उनकी राय प्रतिकूल थी क्योंकि उन्हें लगता था कि ब्रिटिश शासन चला जाएगा और भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए अपूरणीय समस्याएँ पैदा होंगी। वर्ष 1886, 1893 और 1906 में दादाभाई नौरोजी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सभी वार्षिक सत्रों की अध्यक्षता करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। इसके परिणाम स्वरूप बाद में भारत में राष्ट्रवादी आंदोलन शुरू हुआ। उनका लोकप्रिय लेखन 1901 में पॉवर्टी नामक लेख से लेकर है। इस निबंध में उनका दृढ़ मत था कि भारत पर बहुत अधिक दर से कर लगाया गया था और भारत की सभी प्रकार की संपत्ति इंग्लैंड में भेजी जा रही थी। 30 जून 1917 को उनकी मृत्यु हो गई।